Hello viewers, welcome to GKL classes. और आज जो है हम अपने रीडिंग कैंपेन की जो है आपकी सेवेंथ March 2022 की वर्कशीट नंबर जो है 40 करने जा रहे हैं, जिसके Classes ये हैं आपकी सिक्स, सेवन्थ और एट्थ के लिए। तो यहाँ पे स्टूडेंट्स अपना नेम लिखेंगे और यहाँ पे अपने टीचर्स का नेम लिखेंगे। तो यहाँ पर जो है एक बहुत ही अच्छी कहानी दी गई है, सिक्किम की लोक कथा दी गई है, रंगीन मछली और मछुआरा। तो यहाँ पर जो है भारत की विविधता में एकता का उत्सव मनाने और उसे सुदृढ़ बनाने के लिए देश में एक भारत श्रेष्ठ भारत अभियान चलाया जा रहा है। तो आप जैसे आप सभी को मालूम है कि भारत सरकार द्वारा एक भारत जो है श्रेष्ठ भारत अभियान जो है वो चलाया जा रहा है और इस कार्यक्रम के तहत राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली को सिक्किम से जोड़ा गया है। तो बच्चे आज हम इसी राज्य की एक लोक कथा को पढ़ेंगे। तो आप पढ़ पढ़ते हैं। तो अब हम सिक्किम की एक लोक कथा पढ़ने जा रहे हैं और सिक्किम के आपने जो है इस साल काफ़ी सारे प्रोजेक्ट्स भी बनाए होंगे, तो उसी की यहाँ पे लोक कथा बताई गई है। तो आइए देखते हैं लोक कथा। तेंजिंग छोटा ही था जब उसके पिता घर छोड़कर निकल गए थे। तो तेंजिंग यहाँ पे एक छोटा लड़का है जिसके पिताजी उसे छोड़कर घर से चले गए थे। एंड एक दिन उसकी माँ ने कहा, बेटा आज शाम के लिए घर में चावल का एक दाना भी नहीं है, जाओ और तीस्ता नदी से कुछ मछलियाँ पकड़ लाओ। तो वहाँ पर जो है तीस्ता नाम की नदी है, तो उसकी माँ ने बोला कि घर में खाने के लिए कुछ नहीं है, इसलिए वहाँ जाकर कुछ मछलियाँ पकड़ लाओ। माँ की बात मानते हुए तेंजिंग डलिया उठाए मछली पकड़ने निकल पड़ा। तो डलिया यहाँ पर क्या है, डलिया जो है वो टोकरी है, वो टोकरी उसने उठाई और मछली पकड़ने निकल पड़ा। भगवान का नाम लेकर उसने डलिया यहाँ वहाँ डालना आरंभ किया। अब भगवान का नाम लिया कि भाई मैं डाल रहा हूँ डलिया तो जल्दी से जल्दी मछली पकड़ लूँ। अचानक एक छोटी रंगीन मछली उसके हाथ लगी जो अन्य से बिल्कुल भिन्न किस्म की थी। अब वो जो मछली है वो भिन्न यानी अलग, बाकी सब मछलियों से बिल्कुल अलग थी। सुनहरा रंग, सुनहरा रंग यानी एकदम गोल्डन उसका कलर था, लाल आंखें और कई रंगों से भरी उसकी पूंछ, और उसकी पूंछ पर तो कई रंग थे और उसकी पूंछ ने उसका मन इतना मोह लिया कि उसे अपने घर में रखने की चाह हुई। और उसकी पूंछ इतनी रंग बिरंगी देखकर जो है इतना चाह यानी इच्छा उसको इतनी अच्छी लगी कि उसका मन करा कि इस मछली को तो मैं पकड़कर अपने घर पर जो है रखूँगा। यकायक उसके कानों में आवाज़ आई, तभी अचानक उसके कानों में आवाज़ आई, मुझे छोड़ दो, मैं जीवन भर तुम्हारा उपकार नहीं भूलूंगी, कि मुझे जाने दो, मैं जो है तुम्हारा एहसान कभी नहीं भूलूंगी। टोकरी में मछली को मचलते देखकर उसने कहा, अगर मैं तुम्हें छोड़ दूंगा तो अपनी माँ को क्या दूंगा और फिर आज हम क्या खाकर रात गुजारेंगे। तो कह रहा अगर मैं तुम्हें ज़िंदा छोड़ दूंगा तो भाई मैं अपनी माँ को क्या दूंगा और रात को हम मुझे वहाँ पर क्या खाएंगे, हम तो भूखे रह जाएंगे। मछली बोली, तुम साहसी लड़के हो, कुछ और अधिक मेहनत करोगे तो ज़्यादा सफलता मिलेगी। तो मछली ने कहा तुम तो बहुत ही मेहनती लड़के हो, तुम और मेहनत करोगे तो तुम्हें और मछलियाँ जो है मिल जाएंगी। तुम अधिक से अधिक मछलियाँ तुम अधिक से अधिक मछलियाँ पकड़ लोगे और मुझे छोड़ दो मेरे भाई, अगर मैं समय पर घर नहीं लौटी तो मेरे माता पिता बहुत परेशान हो जाएँगे। तो उसने बोला कि अगर मैं समय पर घर नहीं लौटी तो मेरे माता पिता जो है परेशान हो जाएँगे, इसलिए मुझे छोड़ दो। मछली की बात को सुनकर उसके मन में मछली के लिए दया आ गई और वह सोचने लगा कि यदि उस अपने माता पिता माँ बाप से बिछड़ने का दुख हुआ तो वह इस पाप का भागीदार होगा। और उसने सोचा कि अगर जो है माँ बाप से अगर मैंने उसे बिछड़ा दिया तो मेरे से तो बहुत बड़ा पाप हो जाएगा। तो उसने क्या किया, मछली को भी की भी, को भी वह दुख ना हो और उसके पिता से बिछड़ने के कारण उसे हो रहा है। क्योंकि आपने जैसे शुरू में पढ़ा था कि उसके पिताजी उसे छोड़कर चले गए थे तो उसे कितना दुख सहना पड़ा, अब ये सारे काम भी करने पड़ रहे हैं। तो उसने सोचा कि इसे भी वो दुख ना हो, उसके पिता को ये दुख ना हो कि कैसे कोई छोड़कर चले जाता है, तो उसे वो बचाना चाहता था। यह बात उसके मन में आते ही वह नदी की ओर लौटा और उस सुनहरी रंगीन मछली को नदी में छोड़ दिया। तो ये बात जैसे उसके दिमाग में आई, उसने क्या किया, उस रंगीन मछली को वापस से नदी में छोड़ दिया। तेंजिंग टोकरी से अन्य प्रकार की मछलियों को लेकर घर लौटा। अब तेंजिंग ने कुछ और मछलियाँ पकड़ ली। रात को माँ का परोसा खाना भी उसे अच्छा नहीं लगा। अब रात को जब माँ ने उसे खाना परोसा मछलियों का, तो उसे वो भी खाने का मन नहीं करा। क्यों नहीं करा? क्योंकि सपने में भी तेंजिंग ने उसी सुनहरी मछली को देखा। सुबह होते ही तेंजिंग डलिया और टोकरी लेकर नदी की ओर निकल पड़ा। अब सुबह हुई तो फिर से वो जो है डलिया लेकर नदी की तरफ निकल पड़ा मछली पकड़ने। नदी में पहुँचने पर उसने डलिया पानी में डाली। इतने में उसे लगा एक सुनहरी मछली पानी में उछलते हुए उसकी ओर आ रही है। तो एक सुनहरी मछली जो है उसकी ओर आ रही थी उछलते हुए। उसे एक आवाज़ सुनाई दी, क्यों भाई, तुम्हें शायद पता नहीं मैं इस नदी के राजा की बेटी हूँ। जब मैंने अपने माता पिता से तुम्हारी कृपा से जीवन दान मिलने की बात कही तो वे बहुत खुश हुए और उन्होंने तुम्हारे लिए उपहार भेजा है। तो उस लड़की ने क्या बताया कि वो किसकी बेटी है, जो उस पानी में जो राजा रहता है उसकी बेटी है। और उन्होंने बताया कि कैसे तेंजिंग ने उसे ज़िंदा छोड़ दिया तो उसके माता पिता ने खुश होकर उसके लिए उपहार भेजे हैं। तेंजिंग ने उपहार की पोटली लेकर धन्यवाद दिया। तेंजिंग ने वो पोटली जो है वो ले ली और उसे धन्यवाद किया और घर पहुंचकर माँ को मछली के दिए उपहार की पोटली देकर सारी बात बताई। माँ ने बेटे की बात सुनकर पोटली खोली तो देखा उसमें मोती की सुंदर माला है और सुंदर सुंदर सीपियों के हार थे। उपहार को देखकर माँ का मन बहुत प्रसन्न हुआ। अब वो उपहार इतने सुंदर थे कि माँ भी जो है वो उसके उपहार देखकर खुश हुई। माँ कहने लगी, कितने सुंदर हैं ये सब, मछली को हमारा धन्यवाद कहना, लेकिन इतना ध्यान रखना हम मेहनत कश लोग हैं। मेहनत कश लोग हैं यानी मेहनत से काम करके जो है वो खाते हैं। हमें मेहनत का ही खाना चाहिए, दूसरों की संपत्ति का लालच नहीं करना चाहिए। तो यहाँ जो है उसकी माँ उसे सिखाती है कि हमें कभी भी किसी और की संपत्ति का लालच नहीं करना चाहिए, हमें अपनी मेहनत से ही जो है वो खाना चाहिए और पूरा अपनी मेहनत से जो विश्वास करना चाहिए।
उसने माँ की बातों को गांठ मान लिया, यानी उसने अपनी माँ की बात को अच्छे से कैच कर लिया कि उसकी माँ जो उसे क्या कहना चाह रही है। दूसरे दिन तेंजिंग बहुत बन ठन कर नदी किनारे आया, जहाँ मछली राजकुमारी अपने माता पिता से उसे मिलवाने के लिए उसका इंतज़ार कर रही थी। अब अगले दिन तेंजिंग जो है वो तैयार होके गया और वहाँ पर जो मछली जो है उसका इंतज़ार कर रही थी अपने माता पिता से मिलवाने के लिए। राजकुमारी ने तेंजिंग को कछुए के ऊपर सवार होने को कहा और दोनों जल यात्रा कर मत्स्य लोक पहुँचे। अब राजकुमारी ने क्या बोला कि इस कछुए पर सवार हो जाओ और वो मत्स्य लोक, मत्स्य लोक यानी मछलियों का जो देश है पानी के नीचे, वो उसे वहाँ लेकर गई। राजा ने अपनी बेटी को जीवन दान के लिए तेंजिंग का आभार व्यक्त किया। आभार होता है, आभार होता है कि उसे thank you व्यक्त करा कि तुमने मेरी बेटी को जो है ज़िंदा छोड़ दिया, तुम्हारे स्वभाव और एहसान से हम बहुत प्रसन्न हैं, इसलिए बोले, बोलो तुम हमसे क्या चाहते हो। तो उन्होंने बोला कि तुम हमें बताओ कि तुम हमसे क्या चाहते हो। वहाँ की सुंदरता देखकर तेंजिंग बहुत मोहित हो गया, इसलिए उसने कहा मैं ऐसे ही बहुत खुश हूँ, मुझे अपना और अपनी माँ का पेट पालने के लिए मछली पकड़ने आने आ, आपके इलाके में आना पड़ता है। आप मुझे अपने यहाँ मछली पकड़ने की अनुमति दें तो बड़ी कृपा होगी। अनुमति यानी इजाज़त। तो कहता है कि मुझे रोज़ मछली पकड़ने आना पड़ता है आपके इलाके में, तो आप मुझे जो यहाँ पे इजाज़त दे दीजिए तो आपकी कृपा होगी। तेंजिंग ने सरल और संतोषी स्वभाव को देखकर राजा बड़ा खुश हुआ। तो उन्होंने कहा कोई और होता तो पता नहीं वरदान में क्या क्या माँगता, तो इतना सीधा साधा जो है तेंजिंग को देखकर राजा जो है उसके सरल स्वभाव को देखकर बहुत खुश हुए। तो मैं हमारे इलाके में आकर मछली पकड़ने की इजाज़त देता हूँ, और वो उसे जो है परमिशन दे देते हैं कि तुम हमारे एरिया में आके मछलियाँ पकड़ सकते हो, पर तुम हमारे यहाँ आए हो तो खाली हाथ नहीं जा सकते, यह लो हमारी ओर से उपहार। तो वो अपनी ओर से फिर से एक और उपहार देते हैं और उपहार में मिले हीरे मोती लेकर तेंजिंग ने अपने घर लौटने की अनुमति मांगी। अब उपहार लिया और उन्होंने इजाज़त मांगी कि मैं अब अपने घर जा सकता हूँ। दिन भर काम के बोझ से थका हुआ भी वह एक बार वह राजकुमारी से मिलने अवश्य जाता। तो अब वो जो है चाहे रोज़ जो है एक बारी राजकुमारी से मिलने नदी किनारे ज़रूर जाता था। एक दिन राजकुमारी ने कहा, मेरी माँ कहती है मेरा ब्याह होने वाला है, इसलिए अब हमारा मिलना संभव नहीं होगा, पर मैं तुम्हारा एहसान कभी नहीं भूलूँगी। तो वो जो है बताती है उसे कि उसकी जो है शादी होने वाली है मछली की, इसलिए अब वो मिलने जो है वो नहीं आ पाएगी। तेंजिंग इस बात को जानकर बहुत उदास हो गया और उसकी आँखों में आँसू बढ़ने लगे। वह भी जानता था कि वह उस सुनहरी मछली को कभी नहीं भूल पाएगा, पर अब मिलना मुश्किल होगा। यह जानकर वह बहुत दुखी हुआ और उदास होकर घर लौट गया। उस दिन से तेंजिंग ने शपथ ली, मैं किसी भी प्राणी को बेवजह कष्ट नहीं दूँगा। तो कष्ट यानी तकलीफ नहीं दूँगा। जीविका चलाने के लिए मछुआरे का मेरा मछुआरे का मेरा काम करना ज़रूरी है, पर मैं बेवजह किसी के लिए परेशानी का कारण नहीं बनूँगा।
तो जीविका चलाने के लिए यानी भाई पेट भरने के लिए उसे कुछ ना कुछ तो करना होगा। अब मछुआरा है, मछुआरे का काम तो मछली पकड़ना है। तो कह रहा है सिर्फ जी पेट भरने के लिए मुझे जितना चाहिए होगा मैं उतना ही लूँगा, अदरवाइज़ मैं जो है किसी को भी खामखा परेशान नहीं करूँगा। तो यहाँ पर जो है ये कहानी जो है किसके द्वारा लिखी गई है, सभा डॉक्टर चुकी भूटिया जो है, जिन्होंने ये जो है कहानी लिखी है। अब इसके बाद आगे बढ़ते हैं। <clears throat> इस लेख में जिन शब्दों के अर्थ और उच्चारण में आपको कठिनाई हुई है उन शब्दों की सूची बनाएं तथा अपने शिक्षक, शिक्षिका या परिवार के सदस्यों से उनके अर्थ और उच्चारण पूछकर उनका अभ्यास करें। तो यहाँ पर जो है आपको शब्द अर्थ बताने हैं, जैसे कि शपथ यानी कसम, डलिया यानी टोकरी, भीम यानी अलग। यहाँ पर जो है भीम नहीं है, ये वर्ड है भिन्न, आपका भिन्न, भिन्न यानी कि अलग, अनुमति, इजाज़त, प्रसन्न यानी कि खुश। अब इसके बाद हमारा आज का दूसरा प्रश्न है, यदि आप तेंजिंग की जगह होते तो आप मछली से अपने लिए कौन सा उपहार मांगते और क्यों? तो इसके कई आंसर हो सकते हैं, जैसे कि मैंने लिखा यदि मैं तेंजिंग की जगह होता तो मैं मछली से बुद्धि का उपहार मांगता, क्योंकि बुद्धिमान व्यक्ति जीवन में कभी हारता नहीं है और हर समस्या का बुद्धिमत्ता से निवारण करता है। अब इसके बाद हमारा अगला प्रश्न है, आप अपनी कक्षा के किसी एक साथी के साथ मिलकर किसी एक लोक कथा की जानकारी एकत्र करें तथा उस पर अपनी कक्षा में प्रस्तुति दें। तो इसमें जो है लोक कथा, जैसे कि यहाँ पे सिक्किम की कथा है, तो इस तरह से और भी कई लोक कथाएं हैं, आपको उसको ढूंढ कर जो है अपनी कक्षा में सुनाना है। तो I hope आपको आज की वर्कशीट जो है वो अच्छे से क्लियर होगी होगी। Thank you everyone for watching.